So good morning guys, तो चलिए आज की revision class हम स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले static के questions को हम देखेंगे पूछा जा रहा है, विश्व जल निगरानी दिवर्स World Water Monitoring Day कब मनाया जाता है तो आंसर होगा 18 September को इसकी theme थी Solve Water, बताईया RBI के सबसे कम समय तक के लिए जो governor रहे थे उनका नाम क्या है अमिताब घोश, ये मातर 21 दिन के लिए governor रहे थे और ये 16 वे नंबर के governor थे जिनका भी निदन हो गया विश्व वरतमान में governor को ने शक्तिकान दास है 25 वे नंबर के सुदान की capital पूछी जा रही है, सुदान एक North African देश है, इसकी capital होती है खार्तुम रदस्थान रोयल जो IPL टीम है, उसके brand ambassador कौन है? शैनवान है एक book है जिनना His Success, Failure and Rule in History नाम की book को लिखा है किसने इस्तियाक एहमद ने बताइए Global House Price Index 2020 चुआया, उसमें भारत की सिस्थान पे रहा, 54 नंबर पे रहा, टॉप पे रहा था टर्की अचा पेटिम फर्स्ट गेम्स के brand ambassador कौन बने? सचिन तेंदुलकर बने देखो, PTM की बात करें, इस था अपना 2010 में होती है, Noida में headquarter इसके founder विजे शेकर शर्मा है और Badminton World Federation का headquarter कहां पर है? Kuala Lumpur, Malaysia में बताइए World Ozone Day कब मनाया जाता है? 16 September को और इसके theme थी Ozone for Life 35 Years of Ozone Layer Protection तो अब days की बात करेंगे और हाँ guys देखिए, इंडिया के top bank educators एक बार फिर an academy पर आपके लिए ला रहे हैं धेर सारी free classes तो an academy की हर class conduct की जाती है, आपके bank की हर परिक्षक की तयारी को और भी ज़्यादा मजबूत करने के लिए और ये सारी free classes आपको मिलेंगे an academy पर जहां पर आप अपने favorite teacher के साथ अपने घर से अपने personal schedule के हिसाब से पढ़ सकते हैं और an academy की हर class आप live नहीं तो बाद में recorded session के द्वारा भी attend कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो class को download करके offline भी देख सकते हैं और आप live class में ask a doubt feature के द्वारा teacher से अपने doubt भी clear करवा सकते हैं और आप live quizzes और test session भी attend कर सकते हैं जहाँ पर आपको अपनी live ranking भी देखने को मिलेगी और an academy पर total 12 भाषाओं में classes conduct होती हैं तो आप अपनी favorite भाषा में class attend कर सकते हैं आप अपने teacher के साथ interact कर सकते हैं live poll में part ले सकते हैं और यह सभी feature आपको मिलेंगे एक ही platform पर एक ही subscription के साथ तो आज ही subscribe करें unacademy पर और इन सभी benefits का lab उठाईए और हाँ देखिए अगर आप मेरा code जो की है crack exam 10 यूज़ करते हैं तो आपको additional 10% का instant discount भी मिलता है तो आपको इन सभी classes के जो link हैं वो नीचे description में मिल जाएंगे तो वहाँ जाकर के आप इन सब का benefit उठा सकते हैं अभी हम बढ़ते आगे तो days में पहला day आपसे पूछा जा रहा है world suicide prevention day यह मनाया जाता है 10 September को और इसकी theme रही थी working together to prevent suicide फिर बताईए विश्व प्राथ में कुप चार दिवस कब मनाया जाता है यह September के दूसरे शनिवार को मनाया जाता है यानि कि last time हमने 12 September को मनाया था National Hindi Day कब होता है यह होता है 14 September को World Hindi Day तो आप जानते ही हो 10 January को होता है International Democracy Day कब होता है राष्ट्रे लोक्तंत्र दिवस यह 15 September को होता है और अगर आपको याद हो Democracy Index 2020 चुआया था जिसको जादी किया था Economist Intelligence Unit ने उसमें भारत 53 नंबर पे था टॉप पे नौर्वे था अब बताओ World Ozone Day कब होता है 16 September को होता है और theme Ozone for Life 35 Years of Ozone Layer Protection विश्व रोगी दिवस World Patient Safety Day 17 September को मनाते है और इसकी theme थी Health Worker Safety A Priority for Patient Safety फिर बताओ ये World Bamboo Day कब होता है 18 September को होता है जिसकी theme थी Bamboo Now विश्व जल निगरानी दिवस World Water Monitoring Day ये 18 September को ही होता है इसकी theme थी Solve Water अब बताओ अंतरराश्ट्रे 30 स्वच्छता दिवस International Coastal Cleanup Day कब होता है ये September के तीसरे शनिवार को होता है तो 19 September था लास ताइम जब हमने इसको मनाया इसकी theme थी Achieving a Trash Free Coast Line बताइए International Day of Sign Languages अंतरराश्ट्रे सांकेतिक भाषा दिवस ये होता है 23 September को इसकी theme क्या थी Sign Languages are for Everyone तो चलिए पूराने महीने के Current Affairs का Revision करते है बताइए राष्ट्रे प्रद्द्द्द्द्द्दी की दिवस कब मनाया जाता है तो आंसर होगा 11 महीगू National Technology Day के रूप में मनाते हैं और theme क्या रही थी Science and Technology for a Sustainable Future बताइए किसने Madrid Open Mahila Singles का किताब जीता Women Single Title जीता तो आंसर होगा Arena Sabalenka ने ये Belarus की player है और इसमें Main Single Title किसने जीता Alexander Joriv ने जीता जो कि German के player है बताइए किसने लगातार पांचवी बार Spanish Grand Prix को जीत लिया तो आंसर होगा Lewis Hamilton ने और Elephant in the Warm ये जो book है इसको किसने लिखा कल की कूचिलिन ने लिखा एक्ट्रेस है ये आचा किस राज्य सरकार ने अपने 9 मंत्रालेओं के नाम बदल दिया भी Tamil Nadu Tamil Nadu के नए मुख्य मंत्री बन गए MK Stalin बताइए किसने अभी साउधान रहिन सेफ रहिन जन जागरुकता अभियान शुरू किया बजाज फिंजर्वने जिसका हेटक्वाटर मिलेगा आपको पूरे महाराश्टर में और इसके CMD कोने संजीव बजाज है और किसे फिक्की लीडीज ओर्गेनाईजेशन के सांस्करतिक विरासत संपत्यों की सुरुक्षा के लिए आईडी आर्ट मुबाइल अप्लिकेशन को लॉंच किया था इंटरपूल ने इंटरपूल का हैटक्वाटर का अपर है लियॉन फ्रांस में इंटरपूल मतलब इंटरनेशनल क्रिमिनल पुलिस ओर्गेनाईजेशन इसके अध्यक्ष जुर्गेन स्टॉक है बताईए किसने मैडरिड अपन दोज और किसमें पूरु शेकल का किताब जीत लिया उपर देख चुके हैं अपन अलेक्जेंदर ज्वैर्यों ने जीता है जो कि जर्मन के प्लेयर और महिला एरेना सबालेंका ने जीता है फुमें सिंगल टैक्टल जो कि बेलारूस की प्लेयर है अब बताईए कुरुना रोग्यों के लिए आयुर्वेदिक टेली मेडिसिन सुविधा को शुरू किया था भी हर्याना की सरकार ने फिर देखिए हिंदी भाषा के साहित्य अकादमी पुरुसकार 2020 को किस ने जीता तो अंसर होगा अनामिकाने इनके उपन्यास, इनकी पुस्तक टूक्री में दिगंत थेरी गाथा के लिए और याद रखना ये हिंदी में कवीता संगर के लिए साहित्य अकादमी पुरुसकार बाने वाली पहली महिला साहित्यकार है ये है कहां से ये बिहार से है बताए रावल पिंडी में प्रसिद्ध जो के आर एल स्टेडियो में उसका नाम बदल कर किस प्रसिद्ध किर्केटर के नाम पे रखा गया शोई बकतर के नाम पे अमेरिका के अटॉर्णी जन्रेल कौन बन गए मैरिक गार्लेंड बन गए और भारत में अटॉर्णी जन्रेल कौन है के के विनु गुपाल है अब एक बुक है बांज इनकम्प्लीट लाइफ औफ कम्प्लीट वुमिन इसको लिखा है किसने सुष्मिता मुखर जी ने और मंडरेगा के तहट कौन सा राज्य रोजगार प्रदान करने की मामले में देश में पहले स्थान पे है तो आंसर होगा 36 गण मंडरेगा मतलब महात्मा गांधी National Rural Employment Guarantee Act और बताईए भारत के पहले विश्व कोशल केंद्र का उध्वाटन कांपे किया गया तो आंसर होगा उडिसा में A Road Map for Entrepreneur नाम की बुक को किसने लिखा जीतेंद्र गुपता ने और मद्य अमेरिका का पहला देश कौन सा बना है जैसे Malaria मुक्त अभी घूशित किया गया था अलसलवाडोर अलसलवाडोर इसकी केपिटल सेंसलवाडोर होती है अच्छा Malaria Day कब मनाते हैं 25 अप्रेल को मनाते है और किस मच्छर के काटने से होता है मादा एनाफिलीज मच्छर के काटने से होता है बताइए भारत का विद्यूत वाहन इलेक्टरिक वेकल राजदानी बनने के लिए कौन सा शहर तयार है तो अंसर होगा दिली मतलब हर तीन किलोमेटर पर चार्जिंग स्टेशन लगाए जाएंगे ऐसा बोला गया था बताइए प्रधान मंतरी नरेंदर मूदी ने आजा दिका अमरत महत्सव की शुरुआत किस राज़िसे की गुजुरात से तो अब हम लोग रिवाइस करेंगे कल की करेंटर फेल्स को तो बताइए किसने इंटरनेशनल बिजनेस बुक ऑफ द इयर का वाड़ जीता तो अंसर होगा नितिन राकेश और जैरी विंड ने इन्होंने अपने बुक ट्रांसफोर्मेशन इन द टाइम्स ऑफ क्राइसिस के लिए या वाड़ जीता बताइए स्टार गैजिंग द प्लेयर्स इन माई लाइफ इस बुक को किसने लिखा है तो अंसर होगा रवी शास्तरी ने इनकी पहली बुक है यह अभी डबलू एचो महा निदिशक विशेश मानित पुरुसकार से सम्मानित किया अमारे स्वास्तर मंतरी डॉक्टर हर्श वर्दन को एक्चोली मैं वर्ल्ड हेल्थ और्गेनाइडिशन हर साल वियक्तियों या संगठनों को तमबापू नियंतरन के शेतर में उनकी उपलब्दियों के लिए यह पुरुसकार देता है यह सम्मान देता है इस बार दिया डॉक्टर हर्श वर्दन को अभी वर्ल्ड नो टोबेको डे हमने कब मनाया था मई का आखरी दिन याद रखलो 31 मई को जिसकी थीम थी कमिट टू क्विट और विश्व दुख्द दिवस कब मनाया जाता है वर्ल्ड मिल्क डे एक जून को मनाया जाता है और नेशनल मिल्क डे 26 नॉमबर को मनाया जाता है वर्ल्ड मिल्क डे की थीम क्या रही सस्टेनेबल इंडेल इंडेरी सेक्टर एक जून को ग्लोबल डे ओफ पैरेंट्स के रूप में भी मनाया फिर बताओ किस देश ने दो बच्चों की नीती को खतम कर दिया और अब थ्री चाइल्ड पॉलिसी को लागू कर दिया चाइना ने और अभी सावर कर A Contested Legacy 1924-1966 नाम के बुग को किसने लिखा विक्रम संपत ने और किसने दुनिया भर की किसानों के लिए दुनिया का पहला नैनो यूरिया पेश किया तो अंसर होगा इफको ने इफको मतलब इंडियन फार्मर्स फर्टिलाइजर्स को अपरेटिव लिमिटेड जिसके अध्यक्ष बी एन न कई है अच्छा बताएए दुनिया का पहला कार्बनिक योगिक यानि के ओर्गन कमपाउंड कौन सा है यूरिया ही है जिसका निर्मान किया था वोहलर ने और इसका केमिकल नीम क्या होता है कार्बेमाइड कार्बेमाइड C-A-R-B-A-M-I-D-E कार्बेमाइड अच्छा बताईए शरीर में यूरिया का निर्मान कहां पे होता है तो आपका आंसर होना चीए लिवर में अब बताईए नौसेना स्टाफ के उप प्रमुक कौन बन गए तो आंसर होगा निट सिंग हमारे नेवल चीफ हैं करंबेज सिंग अभी दो दिवस ये P4G Summit 2021 किस देश के अद्धिक्षिता में संपन हुई South Korea South Korea की Capital Sea All है करंची इसकी South Korean One है Moon Jae-in इसके President है तो गाइस ये लिचिए ये थी हमारी आच्छी Revision वाली क्लास और क्लास अगर अच्छी लगी हो झाली क्लास अभी हो